इंशाल्ला इस ये क्लास में हम बाइनॉमिल थ्यों एक्सपांशन को कंटिमिशन करें पिछली क्लास में तीन क्वेशन्स करें हम इन्फानेट सुलिशन्स को इन्फानेट सीरिस के पहले वह तेखली क्योंकि उसमें क्या है समझाना है थर्ड थर्ड पार्ट में इसको कंटिमिशन कर रहे हैं एक बार फिर से में एक डारूंगी बन रहे हैं क्या दियावलिये एक्सकी वैल्यू 1 2 3 2 3 3 6 5 5 3 6 9 6 9 8 6 9 9 2 5 3 6 9 12 मैं पिछली क्लास में समझाया था अमने आप लोगको छुए ये सीरीज जो स्टार्ट होया आचरी सो पहले 1 हम इसमें 1 नहीं है उसके वाद एक factor होना, numerator दिनोमेटर, 1 by 3, पहले 1 by 3 से सब्सक्राइब, 1 by 3 भी नहीं है, इसलिए हम क्या करना, series बनाने के लिए, लिए लिए 1 plus 1 by 3, पहले series में बनाना, उसके वाद 1 by 3, उसके वाद 1 into 3 by 3 into 6, पहले 1, फिर 1 factors, फिर 2 factors, फिर 3 factors, फिर 4 factors आसा, तो यह बनाने के हम आड कर लिए, तो X पहले से था क्या आड करना है, 1 plus 1 by 3, यहाँ पहले भी आड करना परता है, कपह भी कोई भी आडिंग रता हो, बोच साइड करना परता है, असलिए, लेफ साट भी आड कर लो, राट साट भी आड कर लो, 1 plus 1 by 3, 1 into 3 by 3 into 6, 135 by 369 plus so on, अबसको क्या कर लो, क्या है हमारे फिर्स फॉर्मुला, 1 minus, एक काम विए, फॉर्मुला में capital X उसकर भी, तो होगे यहाँ पर भी x है, यहाँ पर भी small x है, तो फिर दोनों confuse रहता है, capital X से बता रहता है, minus p by q, यह फॉर्मुला है, 1 plus p by 1 factor into x by q, plus p into t plus q, by 2 factor into x by q, minus q plus, अगर और एक भी 2 p plus q, p plus 2 q by 3 factorial x by q, plus q plus 1, तो यह हम जो है, फॉर्मुला है, अब इसको हम क्या करेंगे भी, compare कर लेंगे, कौसा term compare करते यहाँ है, यह third term, देखो यहाँ पर p की जाएपर 1 है, अच्छा, sorry, एक स्टेप ने लिकरना, हम एक स्टेप लिकरना, स्टेप क्या यादा, इसको क्या करते है, 1 factor में change करना, इसको 2 factor में, इसको 3 factor में यादे, एक काम करो, x plus, इसको lc में लो, 3 1s are 3, 3 plus 1, 4 by 3, x plus 3 1s are 3, 3 plus 1, 4 by 3, अब equals to 1 plus, यहाँ पर 1 factor में लाना हम तो ऐसा लिदा है, यह 1 to h, निचे 1 by 1 factor दालो, 1 by 3, plus, यहाँ पर किसमें change करते हैं, 2 factor यह 1 समझो, यह 2, इ 3 का दे बंचे निकालने, इन इन इसको 3 शेरषें करते हैं, तो रहे नहीं को तो 2 factor होता है, 1 expect 3 by 2 factor, अब यहाँ से 3, 8 से 3 की निकाले सो 3 स्कоляरसेटा है, 1 by 3, plus, 1 into, 325, 3 factor होता है, यहाँ से 3 निकालना हो स्कार्षें दालो, 6 फार्मपर 3 factor होता है, यहाँ से 3 निकाल दालो, ठीव गूण वाहन बचरह में बाइपन इन रिए यह च्यक्त करें यह स्नी हो गया वान यहाना इक्समाल इक्समाइक सब्सक्राइण लियुम Casey यहां फट Airlines यह यह पे व पना टूर मनि overcome Del Ale भी आता हूं, X by Q है 2 equals to 1 by 3, 2 दे लिग जाओ, X equals to 2 by 3, अब continuation का सेक्डिंग है देखो हम, right left hand side क्या था हमाँ पास, X plus 4 by 3, अब ये series को हम formula इसको है, कोसा formula इसको है, 1 minus X power minus P by 2, अब शो continue कर देंगे, X plus 4 by 3 equals to 1 minus X, X अब भी आया है अपने को 2 by 3, X की वाल्यू के हमाँ पास, 2 by 3, whole power minus P is 1 by Q is 2, L सिमिल देंगे 3 इंपर X, 3X plus 4 by 3 equals to L सिमिल देंगे 3, 1 जा 3, 3 minus 2 देंगे 1, 1 by 3 power minus 1 by 2, last class बता है तो, अब स्कूल था करें तो, मैंने जाके plus 1, तो क्या है, 3X plus 4 by 3 equals to, स्कूल था कर दो, 3 हाँ था, 3 बार बार वाल्यां, 3, power half ये 3 को देंगे चले होना, तो ऐसा रिसे परी क्या है, स्कूल था, A plus B whole square, A square क्या है भी, 9X square, दुनों स्कूल करना, A square ने 9X square, plus 2AB, 2, 3, 6, 6, 4, 24 X plus B square, 4 square 60, ये क्या है, 3 square 9 होता, ये root square चले हाता, अब last step क्या है, 27 उदर लेके चले हो, अगर अब 27 उदर लेके चले हो, तो क्या हिंगा वोलिये, 9X square, plus 24 X equals to, plus 6 उदर लेके तो minus 16, 27 minus 16, 11, तो ये proof का बला था हम question में, 9X square, plus 24 X equals to 11, देखें, यहां पे एक्सर जो questions है नहीं, आपके सिरीस में और actual series नहीं है नहीं होते हैं, actually 2 factorial के साथ 3 square होना, अपन पिछ्छे देख बहुत यहीं करें न, 2 factorial के साथ square का term रहता, 3 factorial के साथ 3 power 4 होना, या 3 कम अगर इसको 3 से multiply कर दिया, तो जब 3 square रहता, ये 3 square ये 3 square ये 3 cube यागता, तो divide करते हो, divide भी कर तो multiply भी करना और उपर भी जोत पड़ती, उपर actually 2 factorial के साथ 2 terms आना, तो 5 से पहले कहेंगा 3, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ भी 3 के जोत हैं, तो actually series बनाने के लिए क्लिए, पहले एक step में multiply and divide by 3, तो पहले second, third term से start हो, 3 से multiply कर दिया, 5 से 3 को multiply कर दिया, निच्चे फिर divide कर तो पहले से 3 है, तो 3 into 3, 3 square हो गया, plus 3 into 5 into 7 by 3 factorial, 3 से multiply कर दिया, तो पहले से 3 square, 3 cube हो गया, plus 3 into 5 into 7 into 9 by 4 factorial, 3 over 4 plus 100, अब बुलिए, पहला time के रहेंगा, दिखिए, अब इससे पहले 1 होना पड़ता, अब इससे पहले का तर्म के रहेंगा, बोलो, यह 2 factor है, यह 3 है, यह 4 है, तो 2 से पहले के रहेंगा, एक 3 by, यह 2 factor उससे पहले 1 factorial, into 3 square से पहले के रहेंगा 3, on both sides, तो यह add करना पड़ता आपने उससे बनाने के, तो 2 set add के रहेंगे हमाप, तो series बन जाएंगे, x plus क्या हैंगा बलिया, 1 plus 3 by 1 factor into 3, जसा यह set add के रहेंगे, 1 plus 3 by 1 factor into 3, यह दिखे यहांपे, अब इसका यह 3rd term मनेगा, यह 1st term, यह 2nd term, यह 1 by 3, यह करना सकते बोलो, 1 by 3 whole square dollar square, 1 by 3 whole square, इसको करना लिखेंगे, 3 factorial into 1 by 3 whole cube plus, ठीके बिखेंगे, अब देखू, comparing with लिखेंगे, comparing with, अब standard form के हापनास formula है, 1 minus, क्योंगे फिर small x दे रहा न, इसको capital x बता लिखेंगे, 1 plus p by 1 factorial into x by q, plus p into p plus q by 2 factorial, x by q whole square, और एक्टर बिखेंगे दाली आपको, अब compare कर लिखेंगे तो आप बोलो, प कि यह पर क्या है बोलो, अब यह 2 compare करके भी बोल सकते आप, p की जेगे पर 3 है, और x by q के पर 1 by 3, तो p equals to 3, अच्छा यहां पर आजो, अब p, अगर 3 लेगे तो p plus q क्या हो गया 5, p plus q equals to 5 हो गया, और x by q के पर 1 by 3, अब यहां पर 3 लेगे तो 3 लेगे तो 3 लेगे तो 3 लेगे तो 5 minus 3, 2 हो था, 3 plus q equals to 5, q equals to 5 minus 3, q आ गया, p आ गया, यहां पर q गया है, 2, यह 2 लेगे चले ओ, तो x equals to 2 by 3, यह भी आ गया, आप सब्सूट करते हैंगे, अच्छा एक काम कोईगे पर लेफ्ट है, 2, x 1 plus 1, 2, अब इसके लिए फॉर्म लागे है, 1 minus x power minus p by q, तो x plus 2 equals to 1 minus x, x square 2 by 3 whole power minus p, p is 2 by 3, p by q 2 by 3, x की वालुइंग वह यहां एक बार देखरो, x is 2 by 3, p by, अब यहां पर LCM लेटो 3, 3, 1, 0, 3, 3 minus 2, 1 by 3, x plus 2 equals to 1 by 3, 3, 1, 0, 3, 3 minus 1 by 3, अब एक काम करो, यह क्या होईगा बोलिया, यहां पर question कुछ बनती ही है, ऐसा देखरो, 1 है, क्यों कि अपने उस क्या कूफ करो, x square plus 4x, x square plus 4x, x square plus 1, यहां पर देखरो, मैं खाल समने उल्ठा लेग दिया, p plus q, q की वालु क्या हैंगी, विलो 3 देगे तो, p by q है नो, तो यह क्या हैंगा, p by q हैंगा, 3 by 2, a, 3 by 2, सम्झेना है, अब इसको एक काम को उल्ठा कर दो, यह मैनस जा के plus 3 by 2, तो x plus 2 equals to 3 by 1, 3, 3 power 3 by 2, 3 power 3 by 2, एक शॉर्ट में सम्झाल तो मैं देखरो, कपी भियाद करना, a power 3 by 2 होता, a root, a power 3 by 2 होता, a root, उस लासे वह लोग, x plus 2 equals to 3 power 3 by 2, 3 root, को 3 जासा यह बता रहा है, अब root लेगा लेगा करते है, squaring both sides, squaring है तो x square, plus 2, v2, 4 x plus 2 square, 4, a square, plus 2, v2, 4 x plus v square, 4, यहां पर squaring है तो क्या है, 3 square 9, यहां पर root square चेला था, 9, 3 सा 27, last time, x square plus 4 x equals to 4 दे लेगे तो minus 4, 27 minus 4 गया होता हो 23, तो x square plus 4 x equals to क्या है, next question दीखे, find the sum to infinite series, यह series है अब दो यह series को तो तो रहा सहनी फोर्म है, let s बखे दिनोट के लिए, अब s equals to 7 by 5 into 1 plus, अब यह वन फैक्टोर दाना तो इसका है क्या सही क्या होता है, 1 by 1 factor, 1 by 10 square क्या होता, 100 दावा में, plus 1 into 3 by, 1 into 2 क्या होता है, 2 factorial, अब यह क्या है बोलो, 10 power 4 है, 10 power 4 को 100 square लिक्ते हैं, 10 power 4 याने, 10 square whole square, that is 100 square, तो उसका सही दा लिए, 1 by 100 square, वैसी यहां पर यहां, 1 into 3 into 5, 1 into 2 into 3 क्या होता, 3 factorial, into 1 by 100, 10 power 6 is, 100 cube लिक्या होता है, बस यह series हो भी अपनी, आपके अगरना, सिधा comparing में लिखने के formula लिखने में, यह 7 by 5 क्या है, multiplier है न, इसको बहार ऐसी हैं तो, इसको अबन compare करने रहे हैं, comparing with, किससे compare कर रहे हम, 1 minus x power minus p by q, क्या 1 plus p by 1 factor into x by q, plus p into p plus q by 2 factorial, x by q whole square, x by q whole square plus 1, अब compare करके p की value क्या है, बोलो भाइब यहां से ले लो न, सिधा p की value 1 है, और p plus q की value 3 है, और x by q की value 1 by 100 है, चलो यहां से 1 अग दले समझो, 1 plus q is to 3, q क्यों क्यों जेंगा 2, q equals to 2, p आगा, q आगा, अब यह 2 दलेगे जो, 2 by 100 हाता, x equals to 2 by 100, 2 1s or 250's, therefore x equals to 1 by 50, अब यह formula में सब्सुट्राइब अपन, यह कैसा रिखेंगे, s equals to, यह छोड़नाने 7 by 5 into, यह series का expansion का formula हापने पास, 1 minus x power minus p by p, तो यह multiply करना यह इसको, अब इसको substitute curling अपन, s equals to 7 by 5, 1 minus x का 1 by 50, power minus p is 1, q is 2, इसको तो रहा स्वाल कर सकते, 7 by 5 into, lcm 50, 50, 50, 50 minus 1, 49 by 50, whole power minus 1 by 2, इसको minus को प्लेस करता, यह उठागा आता, s equals to, 7 by 5 to, 50 by 49, power half, half का बंतर के वे root, s equals to, 7 by 5 to, under root of 50 by 49, के हैंगा वले, s equals to, 7 by 5 to, root, root 49 के होता, 7, और root 50 आसा सकते हैंगा, 25 to 2, यह आता, 5 root, 50 आने 25 to 2, 25 to 2, 25 to 2 बातो 5 root 2, 5 root 2, तो थोड़े, आप लोग सेल्फ प्राक्टिस करें, जब तक आप पहन और रफबुख लेके प्राक्टिस नहीं करेंगे, आपको नहीं आएंगा, इसलिए आप लोग से गुजारी शर्वे, इसको जो है, सेल्फ प्राक्टिस करें, करें के लोग गुजारी शर्वेले काते हैं, तो आप लोग से QC V 높 हैं, सेल्फ सेल्फ नहीं करें, सेल्फ एक्स नहीं कर तक आपँ आपऊच। झाल झाल